हाई फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल इंटेनर सोई विद आईशा आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वेजिटेवल राइस की रेसिपी हमारे यहाँ पर सरदियों में यह सभी वेजिटेवल्स जो है जरूर मुझूद होती हैं तो मैं इनी वेजिटेवल्स और राइस चली है यह मटर यह रधनिया यह टमाटर और यह प्याज ली है और अब में लोंगी राइस जिसे के मैंने 15-20 मिनट पहले पानी में भीगो कर रख दिया था तो आइए फ्रेंट बनाना स्टार्ट करते हैं उसके लिए मैंने कूकर लिया है जिसमें के मैंने ऑईल लिया है और ऑईल जो है में गर्म होने के लिए रख दूंगी ऑईल गर्म हो चुका है अब हम उसमें जो है प्यास डालेंगे और हम प्यास को जो है अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे प्यास देखिए हमारी फ्राई हो चुकी है अब हम एक चमच हल्दी पावडर लेंगे और और इनको भी अच्छी तरीके से भून लेंगे ये देखिए, हम अपनी सबी सबजियों को एक एक करके इसमें डाल देते हैं अब हम इसमें बड़ी डाल देंगे और फिर इसको भूनेंगे समाल के अब हम इसमें मटर डालेंगे, जो के हमने शील कर रख ली थी और अब हम इसे भी इसमें fry कर लेंगे ताके अच्छी तरीके से fry हो जाए और उसके बाद हम आलू डाल देंगे कटे हुए और फिर इसे चलाएंगे ताके हमारे वेजिटेवल्स नीचे ना लगें उसके बाद ऑपना नमक स्वाधनुसार भी डख सकते हैं और इसके बाद मैं आपको देखिए, देखिए वेजिटेवल्स दिखाए देदी हूँ, यह देखिए यह वेजिटेवल्स कितनी प्यारी लग रही हैं फ्राई होकर, और अब हम इसमें हरा धनिया डालेंगे, इसकी स्मेल इसमें बहुत अच्छी आती है, यह देखिए फ्रे अब हम इसके फ्लेम को हाई कर देंगे, और फिर दुबार इस अच्छी तरीके से चलाएंगे, और उसके बाद हम इसका ढखान लगाकर बंद कर देंगे, तीन सीटियां देने के बाद जो हम इसकी फ्लेम को बिल्कुल मध्धा कर देंगे, और थोड़ी देर बाद जो हम इसको ढखकन को सीटी निकाल कर खोल लेंगे, यह जो है फ्रेंट से एकदम तयार होने वाली रेसिपी है, तो आए फ्रेंट देखते हैं, यह देखिए फ्र अब हम एक सर्विंग प्लेट में जो है इसे निकाल लेंगे, यह देखिए फ्रेंड्स हमारे वेजटेवल राइस जो है बनकर तयार हैं, इसमें राइस, आलू और सभी वेजटेवल्स जो है दिखाई दे रही हैं, और देखिए कितना प्यारा जो है इसका टेक्सचर आया